जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने YouTube channel Sonu sir classes में। और स्टूडेंट्स, आज की इस सेशन में, आज के इस वीडियो में हम आपको बहुत ही शानदार शानदार इंफॉर्मेशंस देने वाले हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम 2024 के बारे में, यानी Jharkhand Polytechnic Entrance Exam 2024 की पूरी परीक्षा कार्यक्रम क्या कैसे होने वाली है, फॉर्म कब आएगा, फॉर्म कब अप्लाई होंगे, आपके एग्जाम कब होंगे और आपका साक्षात्कार और आपका एडमिशन कब होगा, इसकी पूरी इंफॉर्मेशन मिलेगी। साथ में एग्जाम पैटर्न क्या होता है, निगेटिव मार्किंग होती है या नहीं होती है, इसकी पूरी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। और कैसे हम तैयारी करेंगे, क्या अंदाज होगा तैयारी करने का, क्या मेथड होगा, उसकी पूरी इंफॉर्मेशन आज के इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ए टू जेड आपको Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड वीडियोस इस पे मिलते रहेंगे। साथ में यूट्यूब वीडियोस के थ्रू आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपने एंट्रेंस एग्जाम की 2024 की प्रिपरेशन कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले अगर हम बात करें आपके परीक्षा कार्यक्रम के बारे में, तो ये नोटिफिकेशन है आपके Jharkhand polytechnic की ओर से और यहाँ पे Polytechnic प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा यहाँ पे 2023 का कार्यक्रम है। 2023 का कार्यक्रम इसलिए क्योंकि इससे एक मोटा-मोटी हमें आइडिया मिल जाएगा कि हमारा जो एग्जाम होना है वो किस तरीके से होना है, ठीक है, किस तरीके से यहाँ पे एग्जाम होना है और, अ, कब कब फॉर्म आएगा, कब आपके एग्जाम होंगे, इससे पूरी आइडिया आपको जो है मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा आपका जो फॉर्म है, फॉर्म स्टार्ट होने की अगर बात करें तो देखिए 27 फरवरी को आपके फॉर्म जो है वो रिलीज हो गए थे। तो 27 फरवरी को आपके फॉर्म रिलीज हो गए थे। तो इस बार भी मान के चलिए कि फरवरी में आपके, फरवरी 2024 में आपका जो होगा, क्या होगा यहाँ पे आपका फरवरी 2024 में आपके फॉर्म जो है रिलीज हो जाएंगे, ठीक है। तो फरवरी 2024 को आपको अपना फॉर्म देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं अगर बात करें कि फॉर्म भरने का क्या आपको टाइम दिया जाएगा, तो यहाँ पर अप्रैल दिया गया था, तो अप्रैल सेम टाइम आपको दिया जाएगा, अप्रैल 2024, है ना, अप्रैल 2024 तक आप फॉर्म भर पाएंगे। और एग्जाम की बात करें तो अप्रैल में ही आपके एग्जाम यहाँ पे हो जाएंगे, अप्रैल में ही आपके एग्जाम जो है हो जाने हैं, ठीक है। तो अगर मोटा-मोटी अगर आप टाइम देखो कि आपको तैयारी करने का फॉर्म भरने से लेकर के और आपकी परीक्षा तक में कितना समय मिल रहा है, तो आप मोटा-मोटी मान के चलिए 2 महीने, 2 मंथ भी आपको ढंग से जो है यहाँ पे नहीं मिल पाएगा। तो अगर आप इस टाइम में सोच रहे हो कि एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करके क्रैश कोर्स के माध्यम से और Jharkhand Polytechnic में आप एडमिशन ले लेंगे, वो भी मैं बता दूं कि यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूं, निगेटिव मार्किंग के साथ तो बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि यहाँ एक्यूरेसी मैटर करती है। गल, जितना गलती करेंगे आप, जितने आप क्वेश्चंस को स्किप करेंगे, जितना आप गलत क्वेश्चन करके आएंगे, उतना आपका रैंक हाई बनेगा। और ज्यादा रैंक का मतलब है कम अपॉर्चुनिटी, कम आपको यहाँ चांस मिलेगा गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक में जाने का। तो यहाँ पर अगर आप गलती करते हैं तो आपका जो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक का जो सपना है वो अधूरा रह सकता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आपको गलती नहीं करनी है और इस पे बिल्कुल आपको ध्यान रखना है। और दो महीने का समय बहुत कम है, तो तैयारी पे आपको अभी से फोकस जो है करना है। चलिएगा इसके आगे हम लोग बात करेंगे आपके एग्जाम पैटर्न के बारे में, क्या सिलेबस होने वाला है और मार्किंग किस प्रकार से होगी उसके विषय में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। मार्किंग किस प्रकार होने वाला है, क्या सिलेबस होने वाली है, ये पूरी इंफॉर्मेशन हम आपको यहाँ पर आज के सेशन में देंगे, ठीक है। तो अगर एज लिमिट की भी हम बात करें तो देखिए एज लिमिट में जो खनन यानी माइनिंग जिसको बोलते हैं ना, तो माइनिंग सिलेबस में अगर कोई भी बच्चा जाता है, माइनिंग पाठ्यक्रम में जाता है, तो एक जुलाई तक, एक जुलाई 2024 तक उस बच्चे की जो आयु होनी चाहिए वो सत्रह वर्ष होनी चाहिए, यानी कि सेवनटीन ईयर्स होनी चाहिए, तभी वो उसको एडमिशन मिलेगा। इसके अलावा अन्य जो डिप्लोमा कोर्सेज हैं उनमें कोई भी लिमिटेशन नहीं है। माइ तो देखिएगा इस परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए शैक्षणिक अर्हता की अगर या शैक्षणिक योग्यता की बात करें यानी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें किसी स्टूडेंट की, तो यहाँ पर स्टूडेंट का टेंथ पास होना जरूरी है। स्टूडेंट टेंथ पास है, दसवीं या समक्ष उसके पास परीक्षा वो पास है, तभी यहाँ पर उसको यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम देने का मौका मिलेगा। यानी कि आपका मिनिमम टेंथ पास होना यहाँ पर जरूरी है, यानी कि मैट्रिक आपका होना चाहिए यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम देने के लिए। तो देखिएगा आपका जो एग्जाम पैटर्न होने वाला है कुछ इस प्रकार से होगा कि जिसमें आपको टोटल यहाँ पे परीक्षा के लिए टाइमिंग जो दी जाएगी वो आपको दो घंटा तीस मिनट यानी कि ढाई घंटे का समय दिया जाएगा। पेपर जो होगा वो आपका ओ एम आर बेस्ड होगा, यानी कि ऑफलाइन परीक्षा होगी, कोई कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट नहीं है, ऑनलाइन, ऑनलाइन कोई परीक्षा नहीं होनी है, ऑफलाइन पेपर होगा। ओ एम आर सीट में आपको गोला बनाना होगा, ठीक है। तो ढाई घंटे का समय आपको दिया जाएगा, यानी कि आपको यहाँ पर टोटल अगर टाइम देखा जाए तो एक सौ पचास मिनट आपको दिए जा रहे हैं, ठीक है। अब बात यह है कि यहाँ पे प्रश्न कितने होंगे, एक सौ पचास मिनट दिया जा रहा है तो प्रश्न भी एक सौ पचास होंगे। यहाँ पर आप देखिएगा कि आपके सिलेबस में यहाँ पर जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो भौतिक विज्ञान से पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी फिजिक्स से पचास क्वेश्चन, रसायन विज्ञान से पचास क्वेश्चन और गणित से पचास क्वेश्चन, है ना। तो देखा जाए तो टाइम थोड़ा सा कम ही आपको यहाँ पे मिल रहा है।
ढाई घंटे, इसका मतलब है कि कुल मिला जुला करके यहाँ पर आपको ढाई घंटे का मतलब है 150 मिनट दिए जा रहे हैं और 150 मिनट में 150 प्रश्न करने हैं, यानी कि आपको एक प्रश्न के लिए एक मिनट यहाँ पे दिया जाएगा, यानी 60 सेकंड्स में अगर आप एक क्वेश्चन को सॉल्व करते हो तो जाकर के आप पूरा एग्जाम में पूरा जो क्वेश्चन पेपर है वो अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें मार्क्स की तो 150 क्वेश्चंस के लिए आपको मिलेंगे 150 मार्क्स, ठीक है। और अगर आप कोई भी क्वेश्चन गलत करते हो तो उसके लिए 0.25 मार्क्स यहाँ पे निगेटिव मार्किंग होगा, यानी कि निगेटिव मार्किंग आपकी है यहाँ पे एग्जाम में, ठीक है। तो अगर आप गलती करते हो तो वन बाई फोर्थ आपका निगेटिव मार्किंग भी होगा, यानी एक मार्क्स का वन बाई फोर्थ करेंगे, 0.25 निगेटिव मार्किंग है और ये आपके अंक जो है कटेंगे अगर आपका यहाँ पे आंसर गलत होता है तो, है ना। इसलिए तैयारी करनी है, पढ़ के जाना है, एग्जाम देना है, क्योंकि फॉर्म भरने से सिलेक्शन नहीं होता, तैयारी करने से होता है, एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करने से होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा आपका कि अगर हम बात करें फॉर्म भरने का आपको शुल्क कितना देना होगा, तो जितने भी आपके जनरल और ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट होंगे उनको 650 रुपए फी पे करना होगा। और जितनी भी यहाँ पे एससी एसटी और गर्ल कैंडिडेट होंगी, यानी कि लड़की होंगी, लड़कियां होंगी, उनको यहाँ पे 350 रुपए मात्र जो है देना होगा। और जो भी विकलांग यहाँ पे होंगे, यानी विकलांग कोटे से फॉर्म भरेंगे, ठीक है, ऐसे सभी बच्चों की फीस जो होगी वो माफ होगी, उनसे कोई पैसा यहाँ पे फॉर्म के लिए नहीं चार्ज किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। यहीं पे अगर हम लेटरल एंट्री वाले कैंडिडेट्स की बात करें तो सेम पैटर्न होने वाला है, समय घट जाएगा, समय मिलेगा आपको मात्र दो घंटे यानी कि 120 मिनट, और विषय होगा आपके पास टेंथ लेवल का ही मैथ्स और टेंथ लेवल का ही साइंस, यानी कि आपका केमिस्ट्री और फिजिक्स, ठीक है। तो आपके प्रश्न घट जाएंगे, 100 प्रश्न होंगे, 50 क्वेश्चन आपके गणित के यानी मैथ्स के और 50 क्वेश्चन हो जाएंगे आपके साइंस यानी विज्ञान के। टोटल 100 नंबर का आपका क्वेश्चन होगा। गलती करने पे 0.25 मार्क्स पेनल्टी भी लगेगी और सही करने पे आपको एक मार्क्स एक क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ पे मिलेगा, क्रेडिट किया जाएगा, ठीक है। और आपकी भी जो अप्लाई करने की फॉर्म की जो फीस होगी वो 650 रुपए जनरल और ओबीसी कैंडिडेट की होगी, और यहाँ पे गर्ल एससी एसटी कैंडिडेट की अमाउंट जो होगी, जो पे करना होगा तीन सौ पच्चीस रुपए पे करना होगा। तो ये तो बात हो गई आपके परीक्षा कार्यक्रम की कि फॉर्म कब आने वाला है, आपकी परीक्षा कब होगी, फॉर्म की फीस क्या होगी, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, क्या-क्या हमें पढ़ना होगा। अब बात करते हैं महारणनीति के विषय में कि पढ़ना कैसे है, है ना, क्या मेथड जो बेस्ट मेथड है जिससे हम तैयारी करके एक बार भी अगर चीजों को, थ्योरी को पढ़ेंगे तो वो हमारे दिमाग में सेट हो जाएगी, कोई सपने में भी उठा के पूछे तो हम उसका सही सही आंसर दे सकते हैं वो क्या मेथड है तो आइए उसको जानते हैं, और जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब से जिसकी हेल्प से आप तैयारी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे यहाँ पे बात करें सिलेबस आपका क्या होने वाला है, है ना। तो सिलेबस के विषय में जानेंगे सिलेबस क्या होने वाला है। तो अगर हम बात करें आपके सिलेबस की, तो तीन विषय आपसे पूछे जा रहे हैं। तीन विषय कौन-कौन से हैं? तीन विषय में यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है मैथ्स, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, यानी कि गणित, भौतिकी और रसायन। टोटल नंबर ऑफ चैप्टर्स की अगर बात करेंगे तो टोटल 90 चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं। टोटल यहाँ पे 90 आपको चैप्टर्स तैयार करने हैं अपनी परीक्षा के लिए, ठीक है। इन 90 चैप्टर्स को अगर आप अच्छे से तैयार कर लेते हैं इंटरेक्टिव मेथड से, है ना, क्वेश्चंस को ट्रिक्स की हेल्प से सॉल्व करते हैं, कम समय में आपका यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व हो पा रहा है। देखो कुल मिला जुला करके समय का ही सारा खेल है यहाँ पे। प्रश्न तो आपको आएंगे ही आएंगे निश्चित तौर पे। आप अगर कमजोर छात्र भी हो और अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो आपको आएंगे ही आएंगे, लेकिन सवाल यहाँ ये है क्या आप दिए हुए समय में कर पाओगे, और अगर समय बचाना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? तो उसके लिए बच्चा इंटरेक्टिव मेथड से पढ़ना होगा, है ना। क्या इंटरेक्टिव मेथड होता है उसको हम लोग समझेंगे यहाँ पे। उसको समझने के लिए हम लोग चलेंगे थोड़ा सा आगे अपने नेक्स्ट पेज पे। इंटरेक्टिव मेथड जैसे हमें फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान पढ़ना होगा और उसमें अगर हमारा टॉपिक है अदिश राशियां यानी स्केलर क्वांटिटीज याद करना, तो हम ऊर्जा, कार्य, समय, दाब ये रट्टा नहीं मारेंगे, है ना। हम याद करेंगे उसका दाल एमएससी से आता है, उसका दाल एमएससी से आता है, इसका मतलब सिंपल, उ का मतलब ऊर्जा, स का मतलब समय, का का मतलब कार्य, दा का मतलब दाब, ल का मतलब लंबाई, एम का मतलब मास, एस का मतलब स्पीड, सी का मतलब करंट, आ का मतलब आयतन, ता का मतलब ताप, है ना। बस सिंपल, उसका दाल एमएससी से आता है, सिंपल याद रखेंगे, अदिश राशियां याद हो गई, काम खत्म। क्या इसको किसी को रट्टा मारना पड़ेगा, किसी को इसको पांच मिनट से ज्यादा देना है याद करने के लिए? बिल्कुल नहीं देना है। आप एक बार पढ़िए, दूसरी बार लिख देंगे इसको, है ना। तो इस तरीके से हमें पढ़ना है कि एक बार पढ़िए और सपने में भी कोई उठा के हाँ पूछ भाई, हाँ अदिश राशि बता दो, हाँ बताते हैं सर, उसका दाल एमएससी से आता है। उ का मतलब ऊर्जा, स का मतलब समय, ता का मतलब ताप, दा का मतलब दाब, और यहाँ पे ल का मतलब लंबाई, और एम का मतलब मास, एस का मतलब स्पीड, सी का मतलब आपका करंट, और आ का मतलब आयतन, ता का मतलब ताप। सिंपल, इतनी क्वांटिटीज हम लोग यहाँ पे ऐसे सिंपली बता सकते हैं और इतने में आपका काम हो जाएगा। अदिश राशियां पूछ रहा है या सदिश राशियां नहीं है, दो प्रश्न बनेंगे इसमें, अदिश राशियां कौन सी हैं और सदिश राशियां कौन सी नहीं है। सिंपल, चार में से एक ऑप्शन तुरंत पकड़ लेंगे इतने से, सिंपल। इस तरीके से हमें पढ़ना है शानदार जानदार मेथड से। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे। अगला यहाँ पे फिजिक्स में ही आपका अगर परसेंटेज की बात करें जो कि आपके टेंथ लेवल का, देखो सिलेबस तो बोला जा रहा है टेंथ लेवल का देंगे, लेकिन टेंथ लेवल का होगा नहीं, क्वेश्चन पूछा जाएगा इलेवेंथ और यहाँ पे आपकी नाइन से भी, नाइन से भी पूछा जाएगा, टेन से भी, एट से भी, इलेवन से भी पूछा जाएगा, है ना। जैसे ये प्रश्न देखो, ये प्रश्न पूछता है परसेंटेज एरर में कि किसी वृत्त की त्रिज्या में दो प्रतिशत की त्रुटि हो तो उसके क्षेत्रफल में कितने कितनी त्रुटि होगी, कितनी प्रतिशत त्रुटि होगी, ये आपका प्रश्न है, है ना। तो कैसे सॉल्व करेंगे प्रतिशत त्रुटि वाले सवाल बहुत आसान है, इसमें हमें बहुत ज्यादा नियम कानून नहीं लगाना है। आप अपनी ग्यारह ग्यारहवीं की अगर फिजिक्स भौतिक विज्ञान पढ़ेंगे तो इसका बहुत लंबा प्रोसेस है, है ना, तो वो हमें उस पर नहीं जाना है, हमें बस ये समझना है कि किसके विषय में बात कर रहा है। तो सर्कल के बारे में बात कर रहा है, यानी वृत्त के बारे में बात कर रहा है। वृत्त का त्रिज्या यानी कि आर में एरर दे रखा है इसने दो प्रतिशत का, है ना। तो क्षेत्रफल क्या होता है, किसी भी वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. अब इसका एक नियम है कि कांस्टेंट टर्म को काट के हटा देते हैं, पावर्स को गुणा मिलाते हैं, पावर्स को क्या करते हैं, गुणा मिलाते हैं। एक ही नियम बस सब में लागू होता है जितने भी प्रश्न होंगे। पाई को खत्म कर देंगे और स्क्वायर जो है नीचे उतार के लाएंगे और अपना आंसर कर देंगे, है ना। अगर एक से ज्यादा वेरिएबल होंगे तो सभी वेरिएबल्स के बीच में प्लस लगता है, चाहे वो डिवाइड में हो चाहे मल्टीप्लाई में हो। तो यहाँ पे आपका टू इंटू are हो जाएगा और टू इंटू are यानी कि टू इंटू, अब आर में कितना परसेंटेज एरर है, दो प्रतिशत का परसेंटेज एरर है, तो टोटल यहाँ परसेंटेज एरर मिलेगा आपको चार। तो इस तरीके से आप कुछ ही सेकंड्स में, कितना सेकंड लगा, मुश्किल से मुझे दस सेकंड भी नहीं लगे होंगे, वो भी समझा कर मैंने आपका आंसर कर दिया, चार परसेंट आपका यहाँ पे आंसर आ गया। इस तरीके से सेकंड्स में आप अपना आंसर जो है कर पाओगे, क्वेश्चन देखा नहीं कि गोली की बंदूक की तरह आंसर फायर कर दोगे। आओ एक और क्वेश्चन देखो, कुछ इस तरीके का क्वेश्चन है जो स्क्वायर रूट पे स्क्वायर रूट पे स्क्वायर रूट पे स्क्वायर रूट लगाया जा रहा है और इसका आपको आंसर पूछ रहा है। है बहुत लंबा क्वेश्चन, लेकिन हम ट्रिक की हेल्प से बहुत आसानी से करेंगे। कैसे करेंगे, आपको स्क्वायर रूट्स काउंट करने होंगे, एक दो तीन चार पांच छह, छह स्क्वायर रूट है, तो हम लोग यहाँ पे जो नंबर है सबसे पहले स्क्वायर रूट के अंदर उसको नोट करेंगे। इसके ऊपर पावर में ऑलवेज यहाँ पे टू लिखा जाता है, टू लिखेंगे। जितने स्क्वायर रूट है उतना यहाँ पे टू की पावर लिख देंगे। टू की पावर जो लिखा है इसको यहाँ पे बट्टा में बट्टा लगा के ऊपर लिख देंगे और उस टोटल वैल्यू में से एक घटा लेंगे, है ना। तो टू की पावर सिक्स की वैल्यू क्या हो गई, सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर में से एक जाएगा सिक्सटी थ्री आएगा और नीचे टू की पावर सिक्स का वैल्यू कितना आएगा, यहाँ पे टू की पावर सिक्स सिक्सटी फोर और ये किसकी पावर है, फाइव की पावर है, तो आंसर आएगा फाइव की power sixty three upon sixty four, जो कि ऑप्शन नंबर डी है। इस तरीके से सेकंड्स में चाहे कितना भी टफ क्वेश्चन हो, चाहे चलो इसके अलावा दूसरा ही क्वेश्चन कुछ इस तरीके का क्यों ना हो, हमें अनंत तक क्यों ना दे दे यहाँ पे क्वेश्चन बनाकर, है ना, तो ये भी हम कर लेंगे, बहुत आसान है। सिंपली जब भी स्क्वायर रूट के अंदर प्लस माइनस लगाकर कोई संख्या इनफाइनाइट अनंत तक रिपीट हो रही हो तो बस एक्स को जो बराबर में दिया है उसको नोट करते हैं, उसकी पावर में दो लगा देते हैं, बराबर का चिन्ह लगाते हैं, जो भी यहाँ पे स्क्वायर रूट के अंदर लिखा है उसको नोट करते हैं, बगल में प्लस है तो प्लस लगाएंगे, माइनस है तो माइनस लगाएंगे और दोबारा से यहाँ पे एक्स बगल में जोड़ देंगे, एक हमारे पास इक्वेशन समीकरण बन जाएगा।
जो ऑप्शन इसको सेटिस्फाई कर देगा वही करेक्ट आंसर होगा। जैसे ऑप्शन नंबर ए रखो, थ्री का यहाँ पे एक्स की जगह पे थ्री रखेंगे तो थ्री का square is equal to six plus three, तो थ्री का square nine is equal to six plus three बराबर नाइन मिलेगा और ऑप्शन नंबर ए देखो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ये होता है इंटरेक्टिव मेथड पढ़ने का, ठीक है। तो इस तरीके से ट्रिक्स की हेल्प से सेकंड्स में आंसर निकालना सीखेंगे और 150 क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको यहाँ पे एक घंटे से ज्यादा समय नहीं लगेगा। और यहाँ तो आपके पास ढाई घंटे हैं, एक बार सॉल्व करना, दूसरी बार जांच करना, तीसरी बार फाइनल लॉक कर देना है ना। कौन बनेगा करोड़पति खेलना वहां आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके का पढ़ाई यहाँ पे हमें करना है। अगला प्रश्न देखो आपका, आप कहोगे कि सर चलो मैथ भी ट्रिक से सिखा दोगे, फिजिक्स भी सिखा दोगे, केमिस्ट्री भी तो पूछेगा पचास क्वेश्चन। आओ केमिस्ट्री भी देख लेते हैं कैसे केमिस्ट्री हम लोग पढ़ेंगे। तो केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, यहाँ पे पोटास एलम का फॉर्मूला लिखा है K two S O four dot A L two S O four का whole thrice dot twenty four S two O, और ये कौन सा लवण है ये पूछा जा रहा है, कौन सा सॉल्ट है ये। अम्लीय लवण एसिडिक सॉल्ट है, क्षारीय लवण एल्कलाइन सॉल्ट है, द्विक लवण डबल सॉल्ट है, या नन ऑफ these, यानी इनमें से कोई नहीं है। क्या करेक्ट आंसर बनेगा इसमें? आइए चलिए देखते हैं इसमें करेक्ट आंसर क्या बनेगा। तो मैंने एक ट्रिक बनाया है कि जब भी हमको जो सूत्र देता है उस सूत्र में दो डॉट दिखेगा, क्या दिखेगा? दो डॉट दिखेगा, तुरंत हम समझ जाएंगे कि ये डबल सॉल्ट है। कितना? अगर डबल डॉट है तो डबल सॉल्ट होगा, डबल डॉट है तो डबल सॉल्ट होगा। तो दो बिंदु दिखा तुरंत डबल सॉल्ट आंसर मारेंगे, यानी द्विक लवण जो है आपका, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो ऐसे ऐसे पूरे चैप्टर का जितना आपका नब्बे का नब्बे चैप्टर मैंने आपको बताया, नब्बे के नब्बे चैप्टर्स आपके इसमें कवर किए जाएंगे ट्रिक की हेल्प से। और पूरा परीक्षा कार्यक्रम जब तक आपका एग्जाम आएगा तब तक हम इस पूरे नब्बे चैप्टर को तकरीबन तीन बार पढ़ चुके होंगे। अगर आप यहाँ पे अभी से हमारे साथ जुड़ करके तैयारी कर रहे हैं तो तीन बार आपको यहाँ पर पढ़ा दूंगा। एक बार तो फुल कोर्स आपका चलेगा, एक बार फुल कोर्स होगा, है ना, जिसमें एक एक चीजें बहुत ही इत्मीनान से आप चैप्टर वाइज पढ़ेंगे। दूसरी बार क्या होगा कि हम लोग क्रैश कोर्स के माध्यम से पढ़ेंगे, ठीक है। और तीसरी बार क्या होगा, तीसरी बार भी हम क्रैश कोर्स के माध्यम से पढ़ेंगे, यानी दो क्रैश कोर्स मिलेगा आपको, ठीक है, और एक फुल कोर्स मिलेगा। एक फुल कोर्स में क्या होगा कि हम लोग इत्मीनान से एक एक चीजें बारीकी से पढ़ेंगे बच्चा, है ना। तो ये हो जाएगा फुल कोर्स। और क्रैश कोर्स में, क्रैश कोर्स में क्या है, चार क्वेश्चन एक टाइप के हैं, तो एक क्वेश्चन सॉल्व किया आगे बढ़ा, एक क्वेश्चन सॉल्व किया आगे बढ़ा, है ना। और इस तरीके से धुआंधार शानदार तरीके से रिवीजन होगा, चाहे वो थियरी हो चाहे वो आपका न्यूमेरिकल हो, सबको जो आएगा थियरी आएगा, थियरी को मारो सिक्सर, आएगा आपका न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल को मारो सिक्सर, मैथ्स के क्वेश्चन आएंगे, मैथ्स को मारो सिक्सर, बाउंड्री पार सीधे, ठीक है। कोई टेंशन नहीं लेना है, इंटरेक्टिव मेथड से पढ़ना है sonu sir classes के साथ, और ए टू जेड तैयारी आपकी यूट्यूब के माध्यम से हो जाएगी। यूट्यूब पे डेली लाइव क्लासेस आपको ज्वाइन करना है और आपको जो भी पीडीएफ और नोट्स शेयर किए जाएंगे वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में शेयर किए जाएंगे, तो आप टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, है ना। तो टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। साथ में मैं आपको व्हाट्सअप नंबर भी अपना दे दे रहा हूँ, nine zero seven six nine two nine seven seven eight four. यहाँ पे आप व्हाट्सअप करके भी टेलीग्राम की लिंक जो है ले सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप में आपको जुड़ जाना है, क्योंकि एक साथ वहां पे मैसेज ब्रॉडकास्ट करना बड़ा ही इजी हो जाता है। तो इस माध्यम से आपके पास बहुत ही सहूलियत के साथ एक एक वीडियोस क्लासेस आप तक पहुंचती रहेंगी और उसके माध्यम से आप शानदार शानदार तैयारी हमारे साथ जुड़ करके कर पाएंगे। तो I hope आपका जितना भी डाउट होगा वो क्लियर हो गया होगा आज के सेशन से आपके सिलेबस और एग्जाम पैटर्न को लेकर के। इसके अलावा हम बात करें बेस्ट बुक की, तो देखो मार्केट में बहुत सारे बुक्स अवेलेबल हैं ना, अरिहंत, अग्रवाल और उपकार, अन्य बहुत सारे प्रकाशन मार्केट में पड़े हुए हैं। लेकिन जो सबसे बेहतरीन प्रकाशन है जिसमें सबसे ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज्यादा मिलते हैं वो आपका अरिहंत पब्लिकेशन है। अगर आप बहुत बेहतरीन रिजल्ट बनाना चाहते हो तो अरिहंत पब्लिकेशन की बुक चाहो तो ले लो, नहीं चाहो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको एक कोर्स हम भी अवेलेबल करा रहे हैं अपने एप्लीकेशन पे। वहां से अगर आप कोर्स में जुड़ते हो तो वहां पे बुक आपको एज एज वेल एज यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है, और ई बुक के फॉर्म में वहां पे मिलेगा। और इसके अलावा अगर हम बात करें कि आपको अगर लेना है तो प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिस सेट या मॉडल पेपर्स ले लो, है ना, या प्रीवियस ईयर के Original पेपर्स ले लो, जो कि मार्केट में आपको अरिहंत पब्लिकेशन से जाओगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। वो Original पेपर्स को ही प्रिंट करते हैं, ये उनकी खासियत है, है ना। तो अगर आप उनके साथ जाते हो बहुत अच्छा है, वेल एंड गुड है और बहुत अच्छा रिजल्ट आप उसके साथ बना पाओगे, ठीक है। तो आपको करना क्या है, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना है, अपने साथियों के साथ शेयर करना है और चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है और टेलीग्राम ग्रुप को जाकर के ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि डेली लाइव क्लासेस आपको मिल रही हैं, डेली वीडियो क्लासेस आपको इस चैनल पे मिल रही हैं। तो जुड़ करके इत्मीनान से अभी से तैयारी शुरू करनी है इंटरेक्टिव मेथड के साथ और यहाँ पे बेहतरीन रिजल्ट बनाना है। और ना केवल सरकारी कॉलेज, ना केवल गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक, बल्कि अपने राज्य के बेस्ट पॉलिटेक्निक में जाकर के पढ़ना है, अपने राज्य के सबसे बेस्ट कॉलेज में जाकर के पढ़ना है। तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।